Hello traders, once again welcome back to our channel Intraday Match SEBI registered. आज हम लोग बात करने वाले हैं कल के दिन market में क्या होने वाला है। कल से मेरा मतलब मंडे के दिन, मंडे को कैसा market रहने वाला है और भी कुछ बहुत सारे अनाउंसमेंट्स हैं जो हम लोग कल के दिन में करेंगे, या फिर सैटरडे को हमारे एक साइकोलॉजी को लेकर के वीडियो आएगा, उसमें हम लोग बहुत सारी नई नई चीज़ें आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले मंडे के market की बात करें, आज जो लास्ट आवर्स में या फिर लास्ट लास्ट में हम लोगों ने देखा बैंक निफ्टी फ्लैट जाकर के क्लोज हुआ। निफ्टी में कहीं ना कहीं IT की वजह से हम लोगों ने बढ़ोतरी देखी, थोड़ा बहुत लाइक हम लोगों ने देखा कंज्यूमर्स में भी थोड़ा बहुत बाइंग था। मेजरली आज जो लीड किया है IT ने लीड किया है निफ्टी के अंदर, और उस वजह से निफ्टी 186 पॉइंट ऊपर जाकर के बंद हुआ और निफ्टी बैंक फ्लैट क्लोज हुआ। अब यहाँ से क्या लग रहा है, क्या ये तेज़ी का जो आज मोमेंटम आया इसके पीछे क्या फंडामेंटल न्यूज़ थी या फिर क्या न्यूज़ आई थी, वो अभी तक हमें भी नहीं पता। क्या बायर सेलर्स ने ये market को मूव किया था या फिर कुछ और था, वो चीज़ अभी भी रिसर्च करनी बाकी है। लेकिन फिर भी हम बैंक निफ्टी के लेवल्स की बात करें, 52,278 पर हम लोग क्लोज हुए। लेवल्स हमारे लिए एज it is वही रहेंगे, बस एक जो नई चीज़ हमें मिली है वो मिला एफ I D S के डाटा में करीब करीब 7,000 करोड़ तक की उन लोगों ने सेलिंग कर दी है कल के ट्रेडिंग सेशन में। अब आज का जो भी है, आज का भी डाटा आएगा, आज भी मुझे नहीं लग रहा है कि फ्रेश बाइंग की होगी। इंसान आज समझो मैं ही हूँ, मैंने अगर किसी भाव पर आ, अपना माल काटा हुआ है तो मैं उसके नीचे ही दोबारा से बाइंग करूंगा, या फिर उसके ऊपर अच्छा भाग रहा है, कोई ब्रेकआउट आ रहा तो वहाँ पर बाय करूंगा। तो ब्रेकआउट तो आज आया ही नहीं है, नया लाइफ है, बैंक निफ्टी ने तोड़ा नहीं, तो यहाँ पर मुझे नहीं लग रहा है कि बैंकिंग सेक्टर्स में या फिर बैंकिंग स्टॉक्स में कहीं एफ I S ने दोबारा निवेश किए। हो सकता है थोड़ा नीचे के लेवल पर वो लोग करें या फिर एक ब्रेकआउट आए वहाँ पर वो लोग करें। तो हमें थोड़ा सा व्यू यही रहेगा कि बैंक निफ्टी यहाँ से थोड़ा सा गिरे। अब गिरने के लिए लेवल्स कौन कौन से हमें ध्यान में रखना है, 52,800 ये हमारा पहला रेजिस्टेंस जोन बन रहा है, और दूसरा है 53,000, तीसरा 53,308 जो कि ऑल टाइम हाई है। 52,800 के पास में ये देखिए अभी मल्टीपल टाइम उस एरिया में भी गया, और सबसे बड़ा रेजिस्टेंस हमें रहेगा दिमाग में 53,000, क्योंकि ओ आई बिल्टअप भी यहीं पर मिलेगा, कॉल राइटिंग भी यहीं पर सबसे ज़्यादा मिलेगी। खैर अगर आज के ओ आई डाटा की हम लोग बात करें तो ओ आई डाटा इतना बिल्टअप नहीं हुआ है, कॉल राइटर्स भी इतने ज़्यादा नहीं है, ना ही पुट राइटर्स ज़्यादा हैं। अगर देखा जाए तो 53 पर थोड़ा बहुत बिल्टअप हो रहा है। तो यही एक साइकोलॉजिकल लेवल भी रहेगा बैंक निफ्टी के लिए अगर ऊपर बढ़ाना है। नीचे की तरफ क्या रहेगा, 51,810। मैं आपको पहले भी बोल रहा था 52,000 से 51,850 जो कि रेंज बनी हुई थी, इसको नहीं तोड़ रहा है। एक फेक ब्रेकडाउन आया जहां पर लग रहा था सबको एक बड़ा सेलिंग प्रेशर आया, पर्सनली मुझे भी लग रहा था, मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि ये 52,850 के नीचे जाएगा और फिर वापस से market ऊपर की साइड आएगा, लेकिन फिर भी वहाँ पर सपोर्ट ले लिया। वो सपोर्ट हमें लग रहा था ऑलमोस्ट ब्रीच हो गया, क्योंकि जब लो मारा था 52,780 750 के अराउंड मारा था। वापस से अब किसी को स्टॉप लॉस रखना है 51,810 अगर कोई बायर है या फिर ये सपोर्ट का काम कर रहा है, ये सपोर्ट टूटा तो हम लोग नीचे में 51,350 का लेवल देखेंगे, और फिर सीधा अगर ये भी टूट गया तो 50,500 50,300 तक भी निफ्टी बैंक हमारा जा सकता है।
तो ये लेवल्स को ध्यान में रख करके ट्रेड करना है हमें। आज के दिन देखा हमने ऊपर से तुरंत सप्लाई आनी शुरू हुई 52,800 के आसपास, जैसे market गया वहाँ से सप्लाई और वापस से दो ढाई सौ पॉइंट का हमें करेक्शन मिल गया। market हालांकि क्लोज हुआ है, वही रेंज में क्लोज हुआ है जहाँ पर हमारी एंट्री थी। अब इसके बाद हम लोग निफ्टी की बात करें, twenty four thousand five zero two. Nifty में आप लोग मेरा हमारा रोज ही वीडियो देख रहे हैं, हर वीडियो में हम लोग ये चीज़ क्लियरली मेंशन कर रहे हैं कि निफ्टी थोड़ा सा हमें बुलिश लग रहा है, फिर निफ्टी का डायरेक्शन हमें पॉजिटिव साइड में लग रहा है as compare to bank Nifty. पिछले वीडियो में भी बोला था निफ्टी को संभालने के लिए बहुत सारे लोग हैं, निफ्टी मैनेज हो जाते हैं इजीली, चाहे वो ऑटो से, ऑटो सेक्टर से बाइंग आ जाए, फार्मा से आ जाए या फिर IT से आ जाए या फिर कंज्यूमर गुड्स से आ जाए, कहीं से भी बाइंग आ जाती है तो उसको उठा देता है। तो वही चीज़ आज भी, आज देखिए बाकी सेक्टर्स में भी थोड़ा थोड़ा योगदान था, कोई ऐसा नहीं है कि कहीं पर बड़ा सेलिंग आया, सब सेक्टर में थोड़ी थोड़ी बाइंग थी, लेकिन मेजर बाइंग थी IT sectors में, जिस वजह से निफ्टी ने उछाल मारा। अगर निफ्टी की हम लोग बात करें, क्लोजिंग हमारे पास fifty twenty four five zero two की क्लोजिंग है। अब यहाँ से रेजिस्टेंस हमें मिल रहा है twenty four thousand five ninety two, जो कि आज भी नया लाइफ टाइम है हमारा। और ये रेजिस्टेंस लेवल नहीं, ये हम एक साइकोलॉजिकली हम सोच सकते हैं कि यहाँ पर अगर स्टॉप ले तो ले ले, नहीं तो हमें तो लग रहा है अभी भी तेज़ी में कोई स्टॉप लॉस या फिर तेज़ी में कोई रेजिस्टेंस नहीं होता। आपको खाली प्राइस एक्शन को फॉलो करना, अगर बाइंग साइड का ये जो प्राइस एक्शन आ रहा है इसको फॉलो कर लेते, और अगर नेगेटिव साइड में प्राइस एक्शन बनता है तो फिर हमें वो चीज़ हमें ध्यान में रखनी है। पिछला लाइफ टाइम आया था twenty four thousand four sixty one, या तोड़ा तो ईजिली देखिए यहाँ से 130 पॉइंट का मोमेंटम निफ्टी ने ईजिली दिखा है। तो मैंने पहले भी बोला था कि यहाँ तक जा सकता है, इससे पहले वाले वीडियो में कि चौबीस हज़ार चार सौ पचास टूटता तो चौबीस हज़ार छः सौ ईजिली देख लेंगे। उसी लेवल से हम लोगों ने थोड़ा सा निफ्टी के अंदर एक करेक्शन भी देखा। अब देखते हैं मंडे को market कैसा खुलता है, उस हिसाब से हम लोग निफ्टी में डिसीजन लेंगे। लेकिन मैं बाय ऑन डिप्स की रणनीति निफ्टी में बनाना चाहूँगा और बैंक निफ्टी में सेल ऑन राइज की, थोड़ा सा व्यू मेरा कॉन्ट्राडिक्शन है। सपोर्ट की बात करें, सपोर्ट मिल रहा है twenty four thousand three eighty और twenty four thousand two fifty, ये पहला सपोर्ट, ये दूसरा सपोर्ट। और अगर चौबीस हज़ार के नीचे गए तो हम ख़राब होने लग जाएंगे। साइकोलॉजिकल नंबर भी है और ऐसा कोई बड़े फॉल का हमें इंडिकेशन नहीं दिख रहा, तो चौबीस हज़ार जब तक होल्ड है पोजिशनल बेसिस पर, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि चौबीस हज़ार के जब तक नीचे नहीं आता जब तक हम लोग सेलिंग का मन नहीं बनाएंगे, बाय ऑन डिप्स करते रहेंगे। अगर ट्वेंटी फोर थाउजेंड तोड़ा तब वहाँ पर देखेंगे किस कारण से टूटा टूटा या फिर क्या अपॉर्चुनिटी बन रही है, वहाँ पर लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, वो सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। अब बजट से पहले एक फॉल आएगा या बजट वाले दिन आएगा, बजट के बाद आएगा, ये किसी ने नहीं देखा, ये सिर्फ एक अनुमान लगा रहे हैं हम, कभी किसी चीज़ को लेकर के, कभी एफ एन ओ के टैक्स को लेकर के, कभी के भाई गवर्नमेंट की इस टाइप की पॉलिसी आएगी वैसी पॉलिसी आएगी, या फिर इस बजट में देने के लिए गवर्नमेंट के पास कुछ है ही नहीं तो भी market बढ़ता ही जा रहा है, गिरना चाहिए। ये सब चीज़ें सबका अपना अपना सोचना है, सबका अपना अपना नज़रिया है, कोई कुछ चीज़ को देख करके बाइंग दे रहा है, कोई किसी चीज़ को देख करके सेलिंग दे रहा है, लेकिन सेलिंग आनी ये तय है, बजट के पहले है बाद में, उस चीज़ के लिए थोड़ा सा हमें विचार करना पड़ेगा। प्राइस एक्शन को फॉलो करके ही ट्रेड लेना। आज आप लोगों ने देखा market बढ़ा भी गिरा भी, हमने कोई सी साइड का ट्रेड नहीं दिया, हमारे सारे पी साइड के ट्रेड थे, लेकिन हमारा ट्रेड कहाँ पर जब सप्लाई जोन आती थी वहाँ पर हम लोग सेल कर रहे थे, तो प्रॉफिट हमने बनाया।
लेकिन चाहिए क्या, राइट टाइम पर राइट एंट्री इंट्राडे ट्रेडर के लिए ये ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि ये कि भाई आप अगर market बढ़ भी रहा है और क्या पता आपने हाई पर ले लिया और लो पर आप निकल रहे हो, तो फिर उस टाइम पे बाइंग का कोई फ़ायदा नहीं है। आपको हाई पर बेचना है, सेल नीचे बाय कर लेना है या फिर नीचे बाय करके हाई पर सेल करना है, वो आपको पकड़ना रहेगा। तो हम लोगों ने उसी हिसाब से ट्रेड बनाए। आज लाइव ट्रेडिंग में भी काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया होगा। होप आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें समझ में आई होगी, हमारे लाइव सेशन में भी आपको मज़ा आ रहा होगा। मिलेंगे कोई नई वीडियो के साथ में कल, और तब तक के लिए आप लोग हमारे चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।